नम्मर चार जब लक्ष्मी आती है तब माना आदमी की भाषा कठोर बन जाती है बाषा हमेशा को मल रहनी चाहिए कठोर मत बनो कठोर बनने से बहुत पकलिफ है अब शब्दा मत बोलो कभी जवान पर से अब शब्दा नहीं निकलना चाहिए अब तो बाधा दिलवादी है इसलिए निकलने वाला ही नहीं है कभी भी कल जल, कल जो प्रतिक्याईदी है, उसके अंदर में कभी भी गलती हो जाए, तो उसका प्रायशित गुरु माराज को भेजने का, साथ नवकार गिनने का, कभी बिमारी आ गई, और पुजा को नहीं गई जा सकते, तो चल सकता है, कभी चत्रीस घंटा ट्रेंड में ब प्रक्ष्मी जब आती है, तब सज्जनों की दोस्ती कम होते जाती है, और दुर्जनों की दोस्ती ज्यादा होती है, तो दुर्जन का संग नहीं करना चाहिए, पैसा जब है तो दुर्जन के संग की अंदर में मत जाई है, दुसरा एक सुचन है, कि जिसकी अंदर में अप भी भी बेकार नहीं जाता है तो लक्षमी पाने के लिए बिना परिश्रम आप सोचो के बैठे-बैठे मेरे को पैसा मिल जाए ऐसा नहीं हो सकता है परिश्रम करना ही चाहिए बिना परिश्रम लक्षमी नहीं है जाइन ग्रंथों की अंदर में कितनी कुप्यों की बाते दंजे के लिए लिखी है आत्मारामजी मेराज का तत्वादर्षणाम का ग्रंथ है उसी के अंदर में किसी सासरा का अलेक देके लिखा गया हुआ है कि आट लोग की साथ में बिजनेश करते हूँ आज लोग लोग जो बलवान आदमी है उससे भी कभी बाडी बिल्डर से भी कभी विवाद मत करिये बिमार आदमी जो है जो बिमार अदमी की अंदर में है उस बिमार अदमी को कभी भी सताई मत उसकी साथ में भी विवाद नहीं करिये वडिल जो रहता है माता और पिता वडिल है गुरुदेव जो है तो वडिल है तो वैसे वडिलों की साथ में भी विवाद नहीं करने का छोड़ देने का और निच वरत्ती जो लोग बहुत हलके काम करके अपनी अजीविका बनाते हैं जानवरों को काटना जानवरों को बेचना बुचड खाने की अंदर में सप्लाई करना ऐसे निच काम जो लोग करते हैं उसकी साथ में भी कभी विवाद नहीं करने का और आखिर में जो कोई तपस्वी है तपस्वी संत है तपस्वी सादू है तपस्वी कोई संञ्यासी है तो वैसे तपस्वियों की साथ में भी कभी विवाद नहीं करने का राजा कृष्टन के समय में द्वाइपायन नाम का तफस्वी था उसकी साथ ने कृष्टन के लड़कों ने बहुत विवात कर दिया और उसने अपना तप वोड में रख दिया कि मेरी साथ में उन्होंने दूर बेवार किया है में मरने के बाद पुरी द्वारिका को जला के साथ कर दूँगा और वो दैपायन देव लोग की अंदर में अगनी कुमार देव बना उसने पुरी द्वारिका को जला के खलास कर डाली आज भी बारस्तर का उस द्वारिका को डून रही है कि सोने की सोना की द्वारी का बनी हुई थी वो सोने की द्वारी का है किदर समंदर की अंदर में उसकी खोश कर रही है आठो की साथ में कभी भी विवाद नहीं करें